तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का आज के इस वीडियो में स्वागत है। तो आज का हमारा सवाल है बंदरगाह क्या है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और हम देख लेते हैं जल्द से जल्द जवाब। बंदरगाह एक महत्वपूर्ण स्थान है जो समुद्र, नदी या अन्य जल साधनों के लिए नौवहन की सेवा करती है। इसमें जहाज़ों का ठहरना, उतरना और चढ़ाई में सहायता की जाती है। यह सामान्यतः व्यापक परिसर, तंतु डॉक्स और यातायात के सुविधाओं के साथ होती है। यातायात मतलब वाहन के रूप में उपयोग करना, आना जाना, ठीक है। तो चलिए इसे और आसानी से समझने के लिए हम लोग एक उदाहरण का उपयोग कर लेंगे। लेकिन अगर आप लोग को कभी भी सवाल आता है कि बंदरगाह क्या है तो आप लोग इस जवाब को ज़रूर लिख लेना, ठीक है। तो चलिए उदाहरण के द्वारा समझ लेते हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय तक याद रहे। जैसे दोस्तों, जैसे रेलवे स्टेशन पे ट्रेन रुकती है और हमारा सामान जो है एक शहर से दूसरे शहर आता जाता रहता है। हम हो या हमारा जो सामान है वह एक शहर से दूसरे शहर आता जाता रहता है। ठीक उसी तरह हमारा देश भी है और हमारे देश से कुछ सामान जो है या हम जो है एक देश से दूसरे देश आते जाते रहते हैं, ठीक है। तो ये अक्सर हम लोग देखते हैं कि हवा वाला जो हवाई जहाज़ होता है उससे होता है या तो पानी वाले जहाज़ से होता है। जब इंसान को जाना होता है तो वो पानी वाले जहाज़ का ना यूज़ करके क्या करता है, वो हवा वाला जहाज़ का उपयोग कर लेता है। लेकिन जब हम लोग एक देश से दूसरे देश ज़्यादातर सामान जब हम लोग व्यापार करते हैं, सामान का लेन देन करते हैं, तो वो जहाज़ से ही होता है, पानी वाले जहाज़ से, ठीक है। तो जैसे ट्रेन है जो वो रेलवे स्टेशन पे ठहरती है, ठीक है, वैसे ही पानी वाली जो जहाज़ है वह बंदरगाहों पर ठहरती है। यानी जो उसका बंदरगाह है, जो बंदरगाह नाम पड़ा है, वो पानी वाले जहाज़ जहाँ रुकती है, यानी जो उसका स्टेशन होता है, उसी को हम लोग बंदरगाह कहते हैं, ठीक है। और वहाँ से हम और हमारा सामान जो है एक देश से दूसरे देश आता जाता रहता है। जहाँ यह पानी वाले जहाज़ रुकती है उसे ही हम बंदरगाह कहते हैं। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद है आप लोग को यह वीडियो समझ में आ गया होगा। तो चलिए देख लेते हैं हमारा अगला सवाल जो है वो यह है कि अमीबा कहाँ पाया जाता है। अमीबा के बारे में आप लोगों ने बहुत सुना होगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ये भी जान लेंगे पाया कहाँ जाता है, आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे अमीबा हो सकता है या नहीं हो सकता है।